उपसर्ग की परिभाषा उदाहरण सहित। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, वो पहले सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि उन्हें और वीडियो भी मिलती रहे। उपसर्ग की परिभाषा क्या है उपसर्ग? जो शब्दांश किसी शब्द के आरंभ में, यानी कि शुरुआत में, लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं, वे उपसर्ग कहलाते हैं, यानी कि उसकी स्टार्टिंग में लग जाते हैं। जैसे कि उपसर्ग और शब्द। उपसर्ग अ, यदि किसी भी अक्षर के आगे अ लग गया तो उसका अर्थ बदल गया। जैसे कि यहाँ पर अ ज्ञान के आगे लगा है तो क्या बन गया? अज्ञान। ज्ञान होता अलग, अ लग गया तो अज्ञानी बन गया सीधे। ऐसे ही धर्म अलग होता है, अधर्म अलग होता है। तो धर्म के आगे अ लग गया तो वो अधर्म बन गया, ऑपोजिट हो गया बिल्कुल। तो इसी तरह से जिसके आगे भी ये अपने अक्षर लग जा, लगा देते हैं, वो उपसर्ग कहलाते हैं। अधि, अधिकार, आ, आजन्म, आगमन, अव, अवंती, अवगुण, अति, अतिरिक्त, अतिशीघ्र, दुर, दुर्बल, दुर्गम, प्र, प्रबल, प्रयत्न, वि, विशेष, विकास, सु, सुगम, सुपुत्र, सव, स्वतंत्र, स्वदेश, नी, निराकार, निडर, कम, कमज़ोर, कमअकल, खुश, खुशबू, खुशहाल, बद, बदनाम, बदबू, बे, बेईमान, बेकार, ला, लापता, लाजवाब, कु, कुसुम, कुपुत्र। दोहराई। अब हम इसकी दोहराई करेंगे। अ प्लस धर्म, अ प्लस जन्म, सव प्लस देश, बद प्लस नाम, कु प्लस चाल, सु प्लस पुत्र, परा प्लस जय, कवि प्लस ता, अव प्लस गुण, कम प्लस ज़ोर। तो हम इसको इकट्ठा करके लिखेंगे। इन शब्दों से उपसर्ग तथा मूल शब्द अलग करो। अब हम इसमें अलग करने की दोहराई करेंगे। जैसे कि उपकार, उप अलग कर दें और कार अलग कर दें तो कार का अलग मतलब उप का अलग मतलब उपकार बन जाएगा। ऐसे ही अ और धर्म अलग अलग कर दें तो अलग अलग मतलब निकल जाता है। इसी प्रकार से हम सारे अपने आप करेंगे। उपकार, अधर्म, अनमोल, सहचर, खुशदिल, अनुरूप, प्रबल, परामर्श, स्वदेश, लाजवाब। धन्यवाद।